नमस्कार, मैं हूं Saurabh श्रीवास्तव। कोरोना वायरस की दूसरी लहर के बीच टीकाकरण का अभियान भी चल रहा है, लेकिन टीकाकरण के इस अभियान को लेकर के अब कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। दरअसल प्रियंका गांधी ने ये कहा कि कोरोना का जो टीकाकरण किया जा रहा है उसकी रफ्तार बेहद धीमी है। उन्होंने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। इसके साथ ही प्रियंका गांधी ने आरोप लगाया है कि टीके को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निजी प्रचार का साधन बना दिया गया है, जिस कारण दुनिया का सबसे बड़ा टीका निर्माता भारत अब दूसरे देशों के टीके के दान पर निर्भर हो गया है। हम आपको बता दें कि टीके को लेकर के जिस तरीके से वैक्सीनेशन का एक महाअभियान चलाया गया था, लेकिन कई राज्यों से ऐसी खबरें निकल के आ रही थी कि टीकाकरण अब की जो रफ्तार है वो धीमी पड़ती दिखाई दे रही है, क्योंकि वैक्सीन की कमी है। अगर देश की राजधानी दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली में भी लगातार केंद्र दिल्ली सरकार जो है केंद्र से वैक्सीन को लेकर के डिमांड कर रही थी। दिल्ली में युवाओं का जो वैक्सीनेशन है वो फिलहाल वैक्सीन सेंटर सब बंद कर दिया गया है, क्योंकि दिल्ली सरकार के पास वैक्सीन नहीं है। अब प्रियंका गांधी ने एक तरफ जहां आम आदमी पार्टी तो घेर ही रही थी, अब प्रियंका गांधी ने भी केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। टीकाकरण की धीमी रफ्तार जो हो गई है उसको लेकर के सरकार से सवाल किए हैं। प्रियंका गांधी ने फेसबुक पोस्ट में लिखा है कि ये प्रधानमंत्री के अनुसार जब सरकार ने पिछले साल ही टीकाकरण की पूरी तैयारी कर ली थी, क्योंकि पिछले साल 15 अगस्त को लाल किले से संबोधित देश को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह कहा था कि टीकाकरण की पूरी योजना जो है तैयार कर ली गई है। भारत का टीका का उत्पादन और टीका कार्यक्रमों की विशालता का इतिहास को देखते हुए यह विश्वास आसान करना था कि मोदी सरकार इस काम को बेहतर ढंग से कर रही है, ऐसा प्रियंका गांधी ने कहा है। लेकिन अगर सारी तैयारियां मुकम्मल थी तो आखिर अब जब कोरोना की दूसरी लहर के बीच टीकाकरण शुरू हुआ था तो उसकी रफ्तार अचानक धीमे क्यों पड़ गई, राज्यों को वैक्सीन की कमी क्यों आ रही है। उनके मुताबिक प्रियंका गांधी ने यह कहा कि इस विश्वास जो नरेंद्र मोदी ने दावा किया था लाल किले से संबोधन के दौरान कि टीकाकरण की पूरी तैयारी कर ली गई है, तो उसको लेकर के प्रियंका गांधी ने ये लिखा कि उनके उनके इस बात को हम लोग इसलिए विश्वास कर रहे थे कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1948 में चेन्नई में वैक्सीन यूनिट और उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान पुणे को स्थापित कर भारत के टीका कार्यक्रम को उड़ान दी थी। हमने सफलतापूर्वक चेचक, पोलियो आदि बीमारियों को शिकस्त दी थी। आगे चलकर भारत दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन निर्यात करने लगा और यह और आज वह दुनिया का सबसे बड़ा टीका उत्पादक है। तो इन सारे चीज़ों को लेकर के प्रियंका गांधी ने एक तरीके से सरकार पर निशाना साधा है। केंद्र सरकार से सवाल पूछे हैं कि आखिर जब आपके पास सारी तैयारी थी तो टीकाकरण की रफ्तार धीमी क्यों पड़ गई है। इसके साथ ही हम आपको बताते हैं, प्रियंका गांधी ने यह भी कहा है कि जिस तरीके से अब तक टीकाकरण को लेकर सरकार दावा कर रही है, अब तक पूरे देश में तीन प्रतिशत लोगों का ही टीकाकरण किया जा चुका है। वही तीन प्रतिशत वही लोग हैं जो अब तक जिनको दोनों डोज मिल चुकी है। उन्होंने कहा कि आज भारत में 130 करोड़ की आबादी है, जिसमें 11 प्रतिशत हिस्से को टीके की पहली खुराक और मात्र 3 प्रतिशत हिस्से को टीके की दूसरी खुराक नसीब हुई है। priyanka gandhi ने इसके साथ एक और सवाल किया है। मोदी, उन्होंने कहा है कि मोदी के टीका का उत्सव घोषणा के बाद पिछले एक महीने में टीकाकरण में तिरासी प्रतिशत गिरावट आई है, जिम्मेदार कौन है? priyanka gandhi ने आरोप भी ये भी लगाया है कि मोदी सरकार ने देश को टीके की कमी के दलदल में ढकेल दिया। टीके पर बस अब PM modi को फोटो ही है, बाकी सारी जिम्मेदारियां राज्य के ऊपर डाल दी गई है और राज्यों के मुख्यमंत्री लगातार केंद्र सरकार से टीके की कमी की सूचना भेज रहे हैं। priyanka gandhi ने यह भी कहा है कि प्रधानमंत्री narendra modi के अनुसार पिछले साल ही टीकाकरण का तैयारी कर लिया गया था, तब 20 जनवरी, तब जनवरी 2021 में मात्र एक करोड़ साठ लाख टीके का ऑर्डर आखिर क्यों दिया गया था। तो जिस तरीके से वैक्सीन को लेकर, कोरोना को लेकर के, कोरोना की दूसरी लहर को लेकर के तमाम विपक्ष के पार्टियां सरकार को घेर रही थी, अस्पतालों के जो सिचुएशन सामने आए थे, ऑक्सीजन की जो कमी आई थी, उसको लेकर के सरकार की तैयारियों पर यह सवाल किया जा रहा था कि कोरोना की पहली लहर के बाद एक साल का समय मिला, लेकिन स्वास्थ्य विभाग की जो सुविधाएं हैं वो जस की तस रही। सरकार चुनावों में बिजी थी, विधानसभा चुनावों में बिजी थी, लेकिन अब जब वैक्सीन का उस उत्सव, टीकाकरण का उत्सव की घोषणा की गई थी कि अब वैक्सीन का एक महाअभियान पूरे देश में चलाया जाएगा, ऐसे में लगातार कोरोना के जो टीकाकरण थे उसकी रफ्तार जब धीमी पड़ी है तो एक बार फिर से केंद्र सरकार को विपक्ष की पार्टियां घेरने में लग गई हैं।